नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
केंद्र सरकार ने मंगलवार को कहा है कि देश में कोविड 19 संक्रमण से ठीक होने वालों की दर बढ़कर बानवे फीसदी तक पहुंच गई है। पिछले 24 घंटे के दौरान देश में करीब अंठावन हजार से ज़्यादा कोविड 19 संक्रमित ठीक हुए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने मंगलवार को कहा है कि देश में कोविड 19 संक्रमण से ठीक होने वालों की संख्या छिहत्तर लाख के ऊपर हो गई है। वहीं वर्तमान में देश में कोविड 19 के सक्रिय मामले की संख्या करीब पाँच लाख इकतालीस हजार है। उन्होंने कोविड 19 पर नियंत्रण के लिए फोर्टी के फॉर्मूले का पालन करने की बात कही है। टेस्ट, ट्रैक, ट्रेस और ट्रीट की रणनीति का पालन कर हम कोविड 19 संक्रमण को कम कर सकते हैं। बेरमो व दुमका में मतदान संपन्न। झारखंड में बेरमो व दुमका विधानसभा उपचुनाव के लिए मतदान संपन्न हो गया। दुमका में पैंसठ दशमलव दो सात फीसदी जबकि बेरमो में साठ दशमलव दो जीरो फीसदी वोटिंग हुई। इस दौरान कोरोना पर वोटरों का उत्साह भारी दिखा। कोरोना गाइडलाइन का पालन कर मतदाताओं ने वोट किया। महिलाएं मतदान केंद्र पर पहुंचकर मतदान करती रही। दोनों सीटों पर मतदान शांतिपूर्ण संपन्न हो गया। बता दें कि 10 नवंबर 2020 को दोनों सीटों के लिए मतगणना होगी। करवा चौथ का शुभ मुहूर्त। राजधानी रांची सहित पूरे झारखंड में करवा चौथ को लेकर उल्लास का वातावरण है। बुधवार को कार्तिक कृष्ण पक्ष तिथि को धूमधाम से करवा चौथ पर्व मनाया जाएगा। बता दें कि सुहागिनें अपने सुहाग के आरोग्य, सुख, समृद्धि और सफल दाम्पत्य जीवन की कामना से भगवान शिव पार्वती सहित पूरे परिवार के साथ साथ चंद्रदेव की पूजा अर्चना करेंगी। दिन भर निर्जल उपवास रखेंगी। संध्या में चंद्र दर्शन के उपरांत उपवास समाप्त होगा। वहीं खास तौर पर विवाहित महिलाएं अपना उपवास अपने पति के हाथों तोड़ेंगी। बता दें कि रांची में सात बजकर इक्यावन मिनट जबकि धनबाद में सात बजकर पैंतालीस मिनट में चंद्र दिखाई देगा। झारखंड के बाहर तैनात जवानों के भूमि विवाद का निपटारा करेगा प्रशासन। झारखंड के बाहर अन्य राज्यों या दूरस्थ क्षेत्रों में नौकरी कर रहे सैनिक, अर्धसैनिक, पैरामिलिट्री के जवानों की भूमि से संबंधित विवादों का निपटारा रांची जिला प्रशासन तेज गति से करेगा। डीसी छवि रंजन ने ऐसे मामलों के जल्द निष्पादन के लिए एक सेल गठित करने का निर्देश दिया है। सेल के एकमात्र काम सैनिक, अर्धसैनिक, पैरामिलिट्री के जवानों की भूमि से संबंधित मामलों जैसे लगान रसीद, नामांतरण, जमीन मापी आदि का त्वरित निष्पादन करना होगा। शिक्षा विभाग को दिए गए 700 सोलर लाइट। रांची की रोशनी प्रोजेक्ट के तहत शिक्षा विभाग को 700 सोलर लाइट दिए गए। उपायुक्त छवि रंजन ने मंगलवार को जिला शिक्षा अधीक्षक रांची को समाहरणालय स्थित कार्यालय में ये सोलर लाइट सौंपे। शिक्षा विभाग को उपलब्ध कराए गए ये सोलर लाइट सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों के वैसे छात्रों को उपलब्ध कराई जाएगी जहां अब तक बिजली नहीं पहुंच पाई है। उल्लेखनीय है कि रांची की रोशनी परियोजना जिला प्रशासन की अस्थायी प्रकाश व्यवस्था के समाधान के लिए शुरू की गई है।
छात्रवृत्ति मामले पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कल। अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक, पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग की ओर से प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति को लेकर गुरुवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की जाएगी। इसमें सभी जिला कल्याण पदाधिकारी समेत अन्य पदाधिकारी भी मौजूद रहेंगे। बता दें कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में 2020-21 के प्री मैट्रिक, पोस्ट मैट्रिक और अल्पसंख्यक छात्रवृत्ति की समीक्षा की जाएगी। साथ ही अल्पसंख्यक छात्रवृत्ति के घोटाले के मामले पर भी जिला बार रिपोर्ट ली जाएगी। झारखंड में बड़े पैमाने पर होगी ड्रैगन फ्रूट की खेती। झारखंड ट्राइबल डेवलपमेंट सोसाइटी ने झारखंड में बड़े पैमाने पर ड्रैगन फ्रूट की खेती की तैयारी शुरू कर दी है। जेटीडीएस के अनुसार झारखंड में 12 से 15 फीसदी जमीन ऐसी है जहां खेती नहीं होती। इसमें बड़े पैमाने पर टाड़ जमीन भी उपलब्ध है जो ड्रैगन फ्रूट की खेती के लिए उपयुक्त है। फिलहाल इसकी खेती प्रयोग के रूप में की जाएगी। इसके लिए रांची और खूंटी जिले का चयन किया गया है। झारखंड स्थापना दिवस पर चार हजार युवाओं को नियुक्ति पत्र देगी सरकार। झारखंड का स्थापना दिवस 15 नवंबर को सरकार राज्य के चार हजार युवाओं को नियुक्ति पत्र सौंपेगी। इसकी तैयारी जोर शोर से चल रही है। नियुक्ति के लिए श्रम विभाग झारखंड के साथ दिल्ली, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल की विभिन्न कंपनियों के साथ समन्वय कर रहा है। बता दें कि अब तक एक हजार से अधिक युवक युवतियों की नियुक्ति की बात फाइनल हो गई है। इनका डाटा भी अपलोड हो गया है। श्रम विभाग के पदाधिकारी और प्रवासी कंट्रोल रूम में विभिन्न कंपनियों से समन्वय कर रहे हैं। श्रमिकों को विभिन्न कंपनियों में श्रम कानून का अनुपालन करते हुए रोजगार मुहैया कराया जाएगा। बताया जा रहा है कि कम से कम पंद्रह हजार रुपये वेतन श्रमिकों को प्रति माह मिलेगा। मंत्री बादल पत्रलेख पहुंचे मेडिका अस्पताल। झारखंड सरकार के कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल पत्रलेख मंगलवार दोपहर रांची स्थित मेडिका अस्पताल पहुंचे, जहां उन्होंने अनगड़ा जिला परिषद एवं झामुमो नेता रंथू महली के स्वास्थ्य की जानकारी ली। रंथू महली सोमवार से ही मेडिका अस्पताल में भर्ती है। बता दें कि उन्हें ब्रेन हेमरेज हुआ है। इनका इलाज डॉक्टर संजय की देखरेख में चल रहा है। ट्यूशन फीस लेने के मामले पर 8 दिसंबर को अगली सुनवाई। झारखंड हाई कोर्ट में मंगलवार को राज्य सरकार के आदेश निजी स्कूल सिर्फ ट्यूशन फीस ही लेंगे के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई के दौरान महाधिवक्ता राजीव रंजन ने जवाब दाखिल करने के लिए अदालत से समय मांगा, जिसके बाद कोर्ट ने इस मामले में सरकार को जवाब दाखिल करने का आदेश देते हुए अगली सुनवाई 8 दिसंबर को निर्धारित किया है। झारखंड में तीन सौ संतानवे नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से 108, पूर्वी सिंहभूम छिहत्तर, धनबाद उनचालीस, बोकारो सत्ताईस, देवघर उन्नीस, खूंटी तेरह, गुमला व पलामू बारह बारह, गोड्डा ग्यारह, कोडरमा हजारीबाग नौ नौ, रामगढ़ व गढ़वा आठ आठ, सिमडेगा और पश्चिमी सिंहभूम सात सात, सरायकेला लोहरदगा और जामताड़ा छः छः, साहेबगंज और गिरिडीह चार चार, चतरा से तीन, दुमका दो, लातेहार से एक मिले हैं।
झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख दो हज़ार आठ सौ सतासी है, जबकि छियानवे हज़ार नौ सौ पचहत्तर लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ इक्यानवे की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या तिरासी लाख बारह हज़ार नौ सौ सैंतालीस है, जबकि छिहत्तर लाख चौवन हज़ार सात सौ संतावन लोग स्वस्थ हुए और एक लाख तेईस हज़ार छः सौ पचास की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस छियालीस हज़ार तैंतीस मिले हैं, जबकि तिरपन हज़ार तीन सौ अट्ठाईस लोग स्वस्थ हुए हैं। भारत में इस समय एक्टिव केस पाँच लाख तैंतीस हज़ार सत्ताईस है, वहीं झारखंड में एक्टिव केस पाँच हज़ार इक्कीस है। झारखंड के प्रतिभावान खिलाड़ियों को तराशने में सहयोग करे रेलवे बंधु तिर्की। रांची जिला अंतर्गत मांडर विधानसभा क्षेत्र के विधायक बंधु तिर्की ने दक्षिण पूर्व रेलवे रांची डिवीजन के मंडल रेल प्रबंधक डीआरएम से झारखंड के प्रतिभावान एवं भर्ती खिलाड़ियों को प्रोत्साहन देने की अपील की है। इस संबंध में श्री तिर्की ने पत्र लिखकर कहा है कि अगर राज्य के प्रतिभावान खिलाड़ियों को रेलवे की ओर से ट्रेनिंग की व्यवस्था की जाए तो कई दूर दराज के प्रतिभावान खिलाड़ी निखर कर हमारे बीच आएंगे। बनहरदी कोल ब्लॉक ड्रिलिंग घोटाला की जांच करेगी एसीबी सीएम। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने झारखंड ऊर्जा उत्पादन निगम में बनहरदी कोल ब्लॉक ड्रिलिंग घोटाले की जांच एसीबी से करने की अनुमति दे दी है। विभागीय जांच में गड़बड़ी की पुष्टि हुई थी, जिसके बाद ऊर्जा उत्पादन निगम ने पूर्व में केस दर्ज करने का आग्रह एसीबी से किया था, लेकिन एसीबी ने विभागीय मंत्री का मंतव्य मांगा। पूर्ववर्ती सरकार में इसकी अनुमति नहीं मिली और फाइल ठंडे बस्ते में चली गई। बता दें कि नई सरकार में दोबारा मुख्यमंत्री के समक्ष यह मामला आया है, उन्होंने जांच की अनुमति प्रदान कर दी है। हाईटेक होगी झारखंड की अदालतें। झारखंड की अदालतों से ई समन और ई वारंट जारी किए जाएंगे। संबंधित थानों को ईमेल से वारंट और समन भेज दिए जाएंगे। इससे इसका तामिला जल्द होगा और समय पर लोग कोर्ट में उपस्थित हो सकेंगे। बता दें कि अभी जमशेदपुर से इसकी शुरुआत हुई है और धीरे धीरे सभी अदालतों में इसे लागू किया जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा खाद्य सैंपल का कलेक्शन करे पलामू उपायुक्त। पलामू उपायुक्त शशि रंजन की अध्यक्षता में मंगलवार को खाद्य सुरक्षा व मानक अधिनियम के तहत जिला स्तरीय परामर्शी समिति की बैठक संपन्न हुई। बैठक में उपायुक्त ने कहा कि बिना लाइसेंस के दुकान और प्रतिष्ठान का संचालन करने वालों के विरुद्ध नियम संगत कार्रवाई की जाएगी। साथ ही साथ खाद्य सामग्रियों में रंग तथा मिलावट पाए जाने पर दुकानदारों के विरुद्ध उचित कार्रवाई भी की जाएगी। रांची जिला प्रशासन ने पूजा समितियों का जताया आभार। कोविड नाइन्टीन संक्रमण के नियंत्रण के लिए राज्य सरकार एवं जिला प्रशासन की ओर से जारी दिशा निर्देशों का अनुपालन करते हुए दुर्गा पूजा संपन्न कराने के लिए रांची जिला प्रशासन ने सभी दुर्गा पूजा समितियों का आभार जताया है। कोरोना संक्रमण के मद्देनजर पूजा के दौरान भीड़ नियंत्रण और अन्य दिशा निर्देश का अच्छी तरह से अनुपालन करने पर सभी पूजा समितियों का आभार प्रकट करते हुए जिला प्रशासन की ओर से सांकेतिक रूप से पांच पूजा समितियों को सम्मानित किया गया।
कांग्रेस 5 नवंबर को महिला और दलित उत्पीड़न दिवस आयोजित करेगी। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रामेश्वर उरांव के निर्देशानुसार हाथरस सहित देश में लगातार दलितों के ऊपर बढ़ते दुष्कर्म, यौन शोषण एवं अपराध को लेकर केंद्र सरकार के विरोध में 5 नवंबर को महिला और दलित उत्पीड़न दिवस के रूप में आयोजित किए जाएंगे। प्रदेश कांग्रेस के प्रवक्ता आलोक कुमार दुबे ने बताया कि अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के निर्देशानुसार 5 नवंबर को महिला एवं दलित उत्पीड़न दिवस के रूप में मनाया जाएगा। पुलिस उत्पीड़न के विरोध में देवघर में ट्रैक्टर मालिकों ने लगाया जाम। मंगलवार को कुंडा थाना अंतर्गत कुंडा मोड़ के निकट ट्रैक्टर मालिकों ने पुलिस उत्पीड़न के विरोध में अपने ट्रैक्टर को सड़क पर खड़ा कर देवघर सारठ रोड को जाम कर दिया। ट्रैक्टर मालिकों का आरोप है कि पुलिस प्रशासन द्वारा ट्रैक्टर मालिकों को बेवजह बहुत परेशान किया जा रहा है। पुलिस ट्रैक्टर को पकड़कर जुर्माना के अलावा अतिरिक्त डिमांड करते हैं और ट्रैक्टर वाहनों को बेवजह तंग करती है। पांच लड़कियों को लेकर हैदराबाद जा रहे तीन मानव तस्कर गिरफ्तार। मानव तस्करी के केंद्र बनते जा रहे रांची में फिर से पांच लड़कियों को मुक्त कराया गया। पुलिस ने साथ ही तीन मानव तस्करों को भी गिरफ्तार किया है। तीनों को गिरफ्तारी ह्यूमन ट्रैफिकिंग के मामले में हुई है। पुलिस ने सभी को जेल भेज दिया है। बताया गया है कि पांच लड़कियों को लेकर तीनों आरोपित हैदराबाद जा रहे थे। जमशेदपुर इंडस्ट्रियल टाउनशिप का मंत्री बन्ना गुप्ता करेंगे विरोध। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता सरकार में रहकर भी जमशेदपुर में इंडस्ट्रियल टाउनशिप बसाने का विरोध करेंगे। उन्होंने कहा कि उनके लिए जनता पहले है और सरकार बाद में। उन्होंने कहा कि मंत्री से पहले वे विधायक हैं। उनके अनुसार टाउनशिप बसाकर जनता की तीसरी मताधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता, यह लोकतंत्र की हत्या होगी। जेपीएससी ने जारी किए छठी उपसमाहर्ता सीमित परीक्षा के मॉडल उत्तर। झारखंड लोक सेवा आयोग ने 10-11 अक्टूबर को आयोजित छठी उपसमाहर्ता सीमित प्रतियोगिता परीक्षा के मॉडल उत्तर जारी कर दिए हैं। इसके तहत सामान्य अध्ययन विषय के दोनों पत्रों के चारों सीरीज के मॉडल उत्तर जारी किए गए हैं। छठ पूजा तक कांके डैम की सफाई। झारखंड के पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के मंत्री मिथिलेश ठाकुर के वादे के बाद भी रांची के कांके डैम की सफाई नहीं हो पा रही है। कांके डैम संरक्षण समिति ने ऐलान किया है कि अगर छठ पर्व तक डैम की सफाई नहीं कराई गई तो वहां मौजूद सारा कचरा और जल कुंभी निकालकर नगर निगम, पेयजल एवं स्वच्छता विभाग और डीसी ऑफिस के गेट पर जमा कर दिया जाएगा, ताकि अधिकारियों को पता चले कि डैम में कितनी गंदगी है। बेड़ो में पोल्ट्री फार्म से 18 बोरा चारा सहित 18 क्विंटल मुर्गी की चोरी। चोरों ने बेड़ो थाना क्षेत्र के लोहरदगा रोड स्थित राजा पोल्ट्री फार्म हाउस से सोमवार की रात फार्म हाउस की खिड़की उखाड़कर उसमें रखे 80 बोरा चारा सहित 18 क्विंटल मुर्गियों के अलावा अन्य सामान की चोरी कर ली है। घटना रांची जिला के बेड़ो इलाके की है।
यातायात के नियमों के पालन में सुप्रीम कोर्ट और राज्य सरकार के निर्देशों का रखे ध्यान। धनबाद डीसी। धनबाद उपायुक्त उमाशंकर सिंह ने मंगलवार को जिला सड़क सुरक्षा समिति की बैठक में सड़क सुरक्षा को लेकर सुप्रीम कोर्ट एवं राज्य सरकार के निर्देशों को पालन सुनिश्चित कराने के निर्देश दिए। समाहरणालय के सभागार में हुई बैठक में उन्होंने कहा कि सड़क सुरक्षा के संबंध में किसी प्रकार की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अंतर्राष्ट्रीय योग शिक्षिका राफिया नाज को सुरक्षा देगी पुलिस। अंतर्राष्ट्रीय योग शिक्षिका राफिया नाज योग सिखाने के कारण कट्टरपंथियों के निशाने पर रही। एक तरफ राफिया जहां कट्टरपंथियों के निशाने पर हैं, वहीं दूसरी तरफ पुलिसिया कार्यशैली के कारण भी राफिया को परेशानी का सामना करना पड़ा था। पूरे मामले में राफिया ने राष्ट्रीय महिला आयोग के समक्ष शिकायत की थी। मंगलवार को राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष रेखा शर्मा ने राफिया के मामले की सुनवाई की। इस दौरान पुलिस का पक्ष रखने के लिए रांची एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा मौजूद थे। आयोग ने राफिया को सुरक्षा मुहैया कराने की आदेश दिया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर अवश्य करें। साथ ही साथ आप अपना फीडबैक हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य दें।